दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों आज चार राज्यों के चुनावी नतीजे, तीन में पूरी तरीके से बीजेपी, जिसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, तीनों स्टेट्स में बीजेपी सरकार बना रही है। राजस्थान में कुल 199 सीटों पर, यानी कि एक सीट जो श्री करणपुर की थी वहाँ पर कांग्रेस कैंडिडेट्स का निधन हो गया था, इस वजह से वहाँ पे चुनाव इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने नहीं कराए। लेकिन 199 सीटों की बात करें तो अब ये लगभग तय हो गया है, बीजेपी की सरकार बन चुकी है पूरे बहुमत के साथ। लेटेस्ट अगर डेटा बताऊं तो 114 सीटें बीजेपी के खाते में हैं, इकहत्तर जो सीटें हैं वो यहाँ पर कांग्रेस के खाते में और 14 सीटों पर अन्य। अन्य में कांग्रेस, बीजेपी, निर्दलीय, आरएलपी, इन सब के कैंडिडेट्स आगे हैं, जीत भी चुके हैं काफ़ी। तो ये पूरी स्थिति है। और अब ये तो तय है कि कांग्रेस सरकार जा चुकी है। 3 दिसंबर देश के जो मतदाता हैं, इन चार राज्यों के मतदाता हैं, बेसिकली बात करें राजस्थान के जो मतदाता हैं, उन्होंने बीजेपी को दे दिया है हाथ में राजस्थान का चार्ज। और जैसे ही बीजेपी की सरकार अब बनती हुई दिख रही है, चिकित्सा विभाग के हजारों अभ्यर्थियों को डर, आशंका सताने लगी है कि अगर आखिरकार क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, इसी पर बात करने वाले हैं। देखिए, पूर्ण बहुमत से सरकार बीजेपी बना रही है राजस्थान में, और तमाम जो एग्जिट पोल्स थे, तमाम जो प्रेडिक्शंस थे, वो सब के सब फेल होते हुए नजर आए। और अब दोस्तों चिकित्सा विभाग की जो सिफू की भर्तियां हैं उनका क्या होगा, ठीक है, ये बड़ा सवाल है अपने आप में। देखिए, काफ़ी सारे लोग जो हैं उनको ये लगता है कि अब बीजेपी आ गई है, और कुछ ऐसे भी लोग जो बोनस अंक भर्तियों से इत्तेफाक नहीं रखते हैं, उन्हें परीक्षा से भर्तियां चाहिए, वो लोग, और कुछ लोगों की साइकोलॉजिकली ऐसी सोच होती है कि वो हर चीज़ को निगेटिव वे में लेते हैं। तो अगर एग्जाम चाहने वाले और निगेटिव सोच रखने वाले लोगों की बात करें तो अब वो लोग इस तरीके के रिमूवर्स फैलाने लगेंगे या लग चुके हैं कि ये भर्तियों को बीजेपी सरकार रद्द कर देगी। लेकिन मैं इसके उलट मानता हूँ पूरी कहानी को। मेन बात यह है दोस्तों, सिफू के द्वारा, ठीक है, सिफू के द्वारा जो आठ भर्तियाँ निकाली गई थी, जिनमें सात की प्रोविजनल सूची जारी कर दी गई थी, और अब जो है वापस से 10 दिसंबर से 31 जनवरी 2024 तक क्या किया जा रहा है, जो एक्सपीरियंस थे उनको क्रॉस चेक किया जा रहा है। क्रॉस चेक से मतलब ये है कि क्या वापस से जो एक्सपीरियंस बनाए गए थे 2023 में अप्रैल मई जून के महीने में, उन भर्तियों में जो एक्सपीरियंस बनाए गए थे क्या वो सही थे, क्या किसी ने कारस्तानी करके फर्जीवाड़े तरीके से तो एक्सपीरियंस हासिल नहीं किया और वो प्रोविजनल लिस्ट वगैरह में चयनित हो गया। हाई कोर्ट का आदेश था, ठीक है। अब ऐसा भी नहीं है कि आप लोग सीफू को या चिकित्सा विभाग को पानी पी पी करके गाली दें कि ये क्या किया। हाई कोर्ट का आदेश था, उसके बाद यहाँ पर एक्सपीरियंस को दोबारा से चेक करने का या पुनर्सत्यापन करने का जो आदेश है कोर्ट ने दिया और कोर्ट के आदेश के अनुपालना में चिकित्सा विभाग और सीफू ने इनके जरिए जो है आदेश जारी किया और ये कहा कि हम वापस से 10 दिसंबर से 31 जनवरी तक लगभग हम 50 दिन ये एक्सपीरियंसेस जो हैं उनको जांचेंगे कि क्या सही थे क्या गलत थे। अब ये जो स्थिति की जा रही है एक्सपीरियंस को जांचने की, उस स्थिति में ये भी हो सकता है कि काफ़ी सारे जो कबूतरबाज लोग हैं बेईमानी करके या चीटिंग करके धोखेधड़ी से पैसा खिला करके जिन्होंने एक्सपीरियंस बनवाया है वो इसमें पकड़ में आ सकते हैं। वो पकड़ में आएंगे तो कुछ जेन्युइनली लोग जो हैं उनका सिलेक्शन होगा। उसके साथ ही दोस्तों जो होल्ड लोग हैं, बाईस सौ तेईस सौ जो लोग हैं जीएनएम में हैं और भी भर्तियों में किसी में सौ हैं किसी में दो सौ हैं, एएनएम में बाई बाईस सौ छब्बीस सौ हैं। ये जो तमाम होल्ड वाले जो अभ्यर्थी हैं इनका काम भी अब शुरू किया जाएगा। यानी कि जिस स्टेट से जिन्होंने पास आउट की उस स्टेट की संबंधित जो काउंसिल है, चाहे नर्सिंग की हो चाहे पैरामेडिकल की हो, उनमें जा कर के पता लगाया जाएगा कि भाई क्या वाकई में इन लोगों ने यहाँ से पास किया था। जैसे कि आप लोगों को पता होगा दोस्तों, जो फार्मासिस्ट की जो भर्ती है, फार्मासिस्ट की जो भर्ती है उसमें 101 आप लोगों ने फार्मासिस्टों के फर्जी रजिस्ट्रेशन हो रखे थे, वो पता ही होगा, वो खबर भी हमने डाली थी, न्यूज़पेपर में आया था। तो 101 फार्मासिस्ट में फर्जी रजिस्ट्रेशन से रजिस्ट्रेशन हो जाते हैं फार्मेसी काउंसिल में, ठीक है। अब इसी तरीके से नर्सिंग चाहे जीएनएम हो चाहे एएनएम हो और चाहे और एलटीआरटी ले लीजिए आप लोग, नेत्र सहायक ले लीजिए, ठीक है, या फिर डेंटल टेक्नीशियन वगैरह सात आठ भर्तियों को ले लीजिए। अब उन सबके एक्सपीरियंस को जांचा जाएगा, सबके सबकी जो होल्ड लोग हैं उनको भी देखा जाएगा कि क्या किसी ने अगर आंध्र प्रदेश से पास की नर्सिंग जीएनएम या एएनएम, तो क्या आंध्र प्रदेश में वो कॉलेज था, क्या उसी के वो एक्चुअल परसेंटेज थे जो उसकी मार्कशीट में अंकित थे, क्या कुछ था, क्या उसने जो ट्वेल्थ किया टेंथ किया किसी भी बोर्ड से, क्या वो पास किया गया था, या फिर ऐसे फर्जी मार्कशीट बना करके स्कैनिंग करके और सबकी आंखों में धूल झोंक करके और आगे पढ़ाई की गई। ये तमाम चीज़ें जांची जाएंगी, ये भी थर्टी फर्स्ट जनवरी तक, ठीक है, इकतीस जनवरी तक। उसके बाद जो बोनस का मामला है सीएचओ को है कि उनको क्यों नहीं दिया गया, सीएचए को क्यों दिया गया, एक दिन को क्यों दिया गया, तमाम वो जो मैटर्स हैं अनुभव को लेकर के वो भी जारी रहने वाले हैं। अगर बोनस अंकों में बदलाव को लेकर के सीएचओ और सीएचए वाले में अगर कुछ बदलाव होता है तो एक महीना चिकित्सा विभाग यहाँ पर और लेगा, इनकी पूरी फरवरी भी वो ले लेगा और उसके बाद जो है मेरिट लिस्ट वगैरह की स्थितियाँ पैदा होंगी। अब बेसिकली जो बात है, मेन बात वो है कि बीजेपी सरकार बन चुकी है, सबको बधाई यहाँ पर, बीजेपी को भी बधाई, क्योंकि हमारा काम तो दोस्तों देखिए आप तक खबरें पहुँचाने का है। पाँच साल कांग्रेस रही, खबरें पहुंचाई, अब बीजेपी रहेगी तो भी खबरें पहुंचाएँगे। जो गलत करेगा वो कहेंगे भी कि यार इन्होंने ये गलत किया। तो बीजेपी सरकार बन रही है तो बीजेपी सरकार बनने का मतलब ये नहीं है कि ये लोग ख़राब हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से चीज़ों को एनालिसिस कर सकते हैं, ठीक है। और अगर एनालिसिस करते हैं और अगर एनालिसिस ही करके अगर लोग वोट करें तो ये स्थितियाँ भी नहीं पैदा हों कि किसी में कांग्रेस जीत जाए, किसी में बीजेपी जीत जाए। ये मत है, ये काफ़ी सारे फैक्टर्स पर प्रभावी रहता है और उसी वजह से सरकारें बनती हैं, बिगड़ती हैं, ठीक है। तो भाई बीजेपी आ गई तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई बीजेपी वाले तो बहुत ख़राब ही हैं, ठीक है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बीजेपी आते भर्तियाँ रद्द कर दी जाएंगी। अब देखिए मेरी बात का आपको अगर यकीन है, विश्वास है, ट्रस्ट अगर आप लोग RNS Education News पर करते हैं तो मेरा तो यही कहना है बीजेपी सरकार आने पर भी, और आई चुकी अब तो बीजेपी आ चुकी है, तो इससे भर्तियों पर कोई भी इफेक्ट जो है वो नहीं पड़ेगा, कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब आप लोगों का मन जो क्या है चंचल है, चंचल है, और जब चंचल मन जो होता है, एक बेरोजगार का जो मन होता है ना, तो बेरोजगार को, को तो जब वो रात को सोता है या दिन में वो अगर दो मिनट के लिए या दस मिनट के लिए जब आराम करता है और जब करवटें बदलता है तो उसे बहुत कुछ याद आ जाता है, ठीक है ना। उसे बहुत कुछ याद आ जाता है, दुख के वो दिन, अपने माता-पिता का वो संघर्ष, अपने वो अपना खुद का संघर्ष, और जो सरकारों के द्वारा जो चीज़ें की जाती हैं वो सब चीज़ें उसके ध्यान में आ जाती हैं और कहीं ना कहीं उन चीज़ों को सोच करके वो दुख में चला जाता है। उसकी मनोस्थिति ऐसी होती है एक बेरोजगार की, क्योंकि हमने भी उस ज़िंदगी को जिया है, ठीक है। आज से दस साल पहले जब मेरी भी जॉब नहीं थी दोस्तों, तो मैं भी इस तरीके से घूमता रहता था कि क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए। तो हालात बेरोजगार के अलग होते, वो हर चीज़ों को फूक फूक करके देखता है, कैसे क्या होगा, ये क्या कर देंगे, ऐसे तो नहीं कर देंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको फुली ट्रस्ट के साथ कह रहा हूँ, विश्वास के साथ कह रहा हूँ, ये वीडियो भी यहीं पे आप लोगों को चैनल पर मिलेगा, ऐसा नहीं है कि वीडियो मैं डिलीट कर दूंगा। तो बीजेपी आ चुकी है तो बीजेपी के आने से भी घबराना नहीं है किसी को भी, भर्तियाँ इसी तरीके से, ठीक है, ये इसी तरीके का मतलब तरीका आपको पता है किस तरीके से भर्तियाँ हो रही हैं, और पूरे जो पद हैं सत्तासी पचास अड़तालीस छियालीस तीन सड़सठ, ठीक है, तीस सड़सठ, इक्कीस नब्बे, एक हज़ार इकतालीस, जो भी हैं, दो सौ इक्यावन, एक सौ चौवालीस, जो भी हैं आठ भर्तियों के पद, वो सारे के सारे उतने के उतने रहेंगे। क्यों? क्योंकि उतने ही पदों पर, उतने ही पदों पर जितने पद थे उतने ही पदों पर प्रोविजनल सूचियां सात भर्तियों के जारी हुई हैं। और ये जो पद मिले थे फाइनेंस होकर के मिले थे। फाइनेंस होकर के मतलब का क्या है, वित्त विभाग ने स्वीकृति दी थी और वित्त विभाग की जब स्वीकृति मिल जाती है तो पदों को लैप्स नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। अब आप लोग 2013 का उदाहरण देंगे तो उसमें लफड़ा कुछ अलग ही था, ठीक है, उसमें लफड़ा कुछ अलग ही था। और 2013 में जो भर्ती कांग्रेस सरकार के समय निकाली गई थी जीएनएम की, एएनएम की बम्पर पदों पर, उसको बीजेपी ने पूरा किया। 2016 के शुरुआती दिनों में पोस्टिंग दी गई पद कम करके, वो कोई टेक्निकली ऐसा कोई इश्यू था तब उन्होंने पद कम किए थे। जबकि 2023 की जो आप लोगों की आठ भर्तियां हैं उसमें एक भी जो पद है वो कम नहीं होगा, नई भर्तियां रद्द होंगी। अब जैसे जैसे समय बढ़ेगा, आज के बाद पाँच तारीख को आचार संहिता खत्म हो जाएगी पाँच दिसंबर को, उसके बाद नई सरकार कब तक शपथ लेती है, कौन-कौन मंत्री बनाए जाते हैं, किसको मुख्यमंत्री बनाया जाता है, उन चीज़ों पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा, ठीक है। उसके बाद जो है आप लोगों को क्या करना है, जैसे ही नई सरकार बन जाए उसके बाद आप लोगों को सिफू चिकित्सा विभाग या जो भी हेल्थ मिनिस्टर बनेगा या सीएम जो भी बनेंगी या बनेगा, उनसे लगातार इस भर्ती को लेकर के ज्ञापन देने हैं, बातचीत जारी रखनी है, ताकि एक प्रेशर जो है वो कायम रह सके और आप लोगों की लिस्टें हैं जल्द से जल्द जारी हो सके। ये जो दिसंबर के कुछ दिन हैं और जनवरी के कुछ दिन हैं, इनमें आप लोगों को चिकित्सा विभाग सिफू तथा सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश करनी पड़ेगी, तब जाकर के चीज़ें आप लोगों के पक्ष में होती हुई नजर आएंगी। और मेरा तो ओवरऑल ये मानना है कि आप लोगों के जो पद हैं और आप लोगों के जो भर्तियां हैं बिल्कुल इसी तरीके से पूरी होंगी, ठीक है। पूर्ण पूर्ण विश्वास के साथ कह रहा हूँ, और जो मैं कहता रहा हूँ आज तक एक अनुभव के आधार पर कि जो कुछ कहता हूँ लगभग वैसा नब्बे परसेंट होता ही है। तो जो मैं कह रहा हूँ बीजेपी सरकार आने पर भी आप लोगों की भर्तियों पे कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई भी भर्ती रद्द नहीं होगी। और मैंने बताया ना कि इस तरीके के मैसेज कौन लोग फैलाएंगे कि अब बीजेपी आ गई, अब भर्तियां रद्द कर देंगी, अब लिस्टें कम कर देंगी, अब पद कम कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। वो जो रिमूवर्स हैं वो फैलाएंगे जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ, जो इस प्रोसेस से इत्तेफाक नहीं रखते, या फिर ऐसे लोग जो दूसरों की खुशियों से इत्तेफाक नहीं रखते, वो इस तरीके की चीज़ें फैलाएंगे। अब आप लोगों को विश्वास हो RNS Education News पर, ठीक है, तो इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा और जब आप लोगों की भर्तियां पूरी हो जाएं तब आप लोग इस वीडियो को बताना मुझे देख करके, उस टाइम पे भी कमेंट करना कि हाँ आपने सही कहा था तीन दिसंबर 2023 के दिन, ठीक है। आज की डेट में वीडियो बना दिया है आप लोगों को, जिस वक्त पर नतीजे आ रहे हैं चार राज्यों के, एक के कल आएंगे चार दिसंबर को मिजोरम में। तो इस वजह से कोई भी भर्ती रद्द नहीं होगी, कोई भी भर्ती के पद कम नहीं होंगे, जिस तरीके से आई थी उसी तरीके से ये भर्तियां होंगी। और बीजेपी ने भी ढाई लाख नौकरियों का वायदा किया है, कितने का? ढाई लाख का, ठीक है साथियों। और पंद्रह हज़ार डॉक्टर्स, कितने? पंद्रह हज़ार डॉक्टर्स, ठीक है, और बीस हज़ार जो है यहाँ पर पैरामेडिकल और नर्सिंग स्टाफ की, ठीक है। तो बीजेपी भी बीस हज़ार नौकरियां चिकित्सा विभाग में देगी। ऐसा नहीं है कि बीजेपी आते सब कुछ गलत हो जाएगा, ये आप लोगों का आकलन होता है कि किस तरीके से आप लोग सोचते हैं इन चीज़ों को, ठीक है। हालांकि राजनीतिक जो चालबाजी है या परिभाषा है उन्हें मैं नहीं जाना चाहता, मेरे लेके कोई भी सरकार बने कोई मुझे मतलब भी नहीं है, ठीक है। लेकिन ये है बीजेपी ने भी ढाई लाख नौकरियां अलग से और यहाँ पर पैंतीस हज़ार नौकरियाँ जो है चिकित्सा विभाग में देने का वायदा अपने घोषणा पत्र में किया था। तो बीस हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार पैंतीस हज़ार जॉब्स तो वो देगी अपने पाँच साल में, ठीक है। तो चिंता वाली कोई बात है नहीं कि भाई नहीं देंगे। आपकी ये जो बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस भर्तियाँ इनके अलावा हैं दोस्तों वो बीस हज़ार और वो जो भर्तियाँ नर्सिंग और पैरामेडिकल की, ठीक है। ये भी आप लोगों को बता दूँ, कहीं ये सोचो कि यार ये जो बीस हज़ार इनको ही तो कहीं बीजेपी नहीं कह रही थी। बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस जो आपकी आप कैडर्स की हैं, इनके अलावा जो भर्तियाँ हैं वो हैं आप लोगों की जो बीजेपी सरकार बन चुकी है अब, तो वो करेगी पाँच साल में, ठीक है। तो ये कहानी है साथियों, पूरी बात, बिल्कुल भी निराश ना हो, चिंतित बिल्कुल भी मत, मत रहिए। जो नतीजे आए हैं वो जनता ने दिए हैं। और देखिए किसी की पसंद कांग्रेस, किसी की बीजेपी, किसी की भाई समाजवादी पार्टी, किसी की हनुमान बेनीवाल जी की पार्टी, तो ये तो सबके मत हैं अपने अपने, किसी को कोई पसंद है, ठीक है, किसी को कोई पसंद है। हम एनालिसिस जो करते हैं सिर्फ रोजगार, शिक्षा, नौकरी के आधार पर करते हैं। तो हमारे लिए तो मुझे ऐसा लगता है कि पिछले कई सालों से जब इसमें फील्ड में हूँ तो मुझे ऐसा ही लगता है कि राजस्थान में नौकरियों के मामलों में हर सरकार ठीक है, ठीक है। बीजेपी ने भी नौकरियां 2008 के बाद काफ़ी संख्या में दी हैं, चालीस चालीस पचास पचास हज़ार नौकरियों एक साथ निकाली हैं, कई हज़ारों नौकरियां उन्होंने भी निकाली हैं। तो ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। 2018 में बीजेपी सरकार थी, बारह साढ़े बारह हज़ार उन्होंने नौकरियां दी। एएनएम जीएनएम की भर्ती किसने निकाली थी, ठीक है। तो बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, राजस्थान में दोनों ही जो पार्टियां हैं रोजगार देती हैं। अब आपका जो आकलन है ये अलग हो सकता है कि भाई वो ऐसा करते हैं, ये ऐसा करते हैं, वो एक अलग बात है। ऐसे तो देखिए पूर्ण कोई भी नहीं है। मैं भी हो सकता है कि काफ़ी सारे लोगों की नज़रों में गलत हो सकता हूँ, ज़्यादा बोलने वाला इंसान हो सकता हूँ, ठीक है। तो किसी के सर्टिफिकेट की आवश्यकता किसी को नहीं होती है। और मेरा ओवरऑल ये मानना है कि बीजेपी सरकार को बधाई, ठीक है, राजस्थान में जो युवाओं के साथ इन्होंने वायदे किए हैं उनको पूरा किया रहे। और <clears throat> दोस्तों आप लोगों की तमाम जो भर्तियां हैं वो सारी की सारी पूरी होंगी। डोंट पैनिक, ठीक है। गुस्सा, चिंता, सारी चीज़ों को छोड़ दीजिए, ठीक है, और मस्त रहिए, संयम से रहिए, धैर्य से रहिए, ठीक है ना, और खुश रहिए हमेशा। RNS Education News आप लोगों के साथ खड़ा है और ये भर्तियां पूरी होंगी। और इसी चैनल पर आप लोग, इसी चैनल पर आप लोग क्या देखेंगे, आप लोगों की पोस्टिंग ऑर्डर देखेंगे। मैं जब लेकर के आऊँगा वीडियो के आज इस भर्ती के पोस्टिंग ऑर्डर आ गए, आज इसके आ गए, आज इसके आ गए, तब आप लोगों को मेरी ये आज तीन दिसंबर की बात याद आएगी। उससे पहले दोस्तों देखिए, आप लोगों का मन है, आप लोगों की सोच है, आप किस तरीके से सोचते हैं बातों को। क्या एक छोटे से मैसेज से आप लोगों का तरबन जो है कांप जाएगा? क्या मेरी तरह पॉजिटिव सोचेंगे कि हाँ यार बिल्कुल सही होगा, जो कुछ होगा अच्छे के लिए होगा। तो मैं तो इतना ही कह रहा हूँ, भर्तियाँ पूर्ण होंगी, बिल्कुल होंगी, कोई टेंशन नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। सरकार आ चुकी है बीजेपी की, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये लोग भी पोस्टिंग देंगे, ठीक है। राजस्थान में ऐसा अमूमन होता नहीं है, ठीक है। यूपी बिहार में भी नहीं होता ऐसा, काफ़ी सालों से हमने देखा है, वहाँ पर भी ऐसा नहीं होता है कि भाई उसकी भर्तियों को वो रद्द कर दें, उसकी भर्तियों को वो रद्द कर दें, ठीक है। फ़िलहाल जो चीज़ें थी चिकित्सा विभाग की भर्तियों में, जो विसंगतियाँ थी, उन सब के लिए कोर्ट के आदेश आ चुके हैं। कोर्ट ने जैसा कहा है वैसा चिकित्सा विभाग करने के लिए तैयार है। तो अब विसंगतियां बची नहीं हैं, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है ना। जो भी दिक्कतें थी, जो भी परेशानियां थी, जो भी मिस्टेक्स हुई थी चिकित्सा विभाग से, वो सब माननीय राजस्थान हाईकोर्ट ने चिकित्सा विभाग को कह दिया भाई ऐसे ऐसे करना है तुम्हें। चिकित्सा विभाग भी मान गया कि हाँ साहब हम ऐसे ही करेंगे। तो जब सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो चुकी हैं, कोई स्टे वगैरह नहीं है कि नहीं भाई ये नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते, तो फिर आप किस आधार पर कह सकते हैं कि बीजेपी आते ही रद्द कर देगी? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। बीजेपी को भी पता है कि बीस हज़ार पाँच सौ छियालीस पदों पर भर्तियां चल रही हैं, ठीक है। वन रक्षक की हो, रीट के कुछ अभ्यर्थी हों, या फिर तमाम वो लोग हैं जिनकी हजारों पदों पर नियुक्तियां रुकी हुई हैं। अब ऐसे सब लोग सोच लेंगे तो फिर क्या होगा? ऐसे तो सब लोग सोच लेंगे जिनकी पोस्टिंग नहीं हुई, क्या रहा अब बीजेपी आ गई हमारी रद्द ना कर दे। ऐसा होता नहीं है। ये चिकित्सा विभाग के बच्चों का एक रिमूवर्स फैलाने का जो लोग काम करते हैं उसका डर है। आप लोग खुद भी भयभीत रहते हैं, डरते हैं, यार ये क्या हो गया। थोड़ा सा स्ट्रोंग कीजिए अपने आप को और पॉजिटिव सोचना शुरू कर दीजिए। मुझे लगता है कि सब कुछ फिर ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों मेरा वीडियो लाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि आज चुनावी नतीजे आ रहे थे, बहुत सारे लोगों के मन में सवाल हो गए होंगे, बहुत सारी बातें खटक रही होंगी, मन में दुख हो रहा होगा, ठीक है। जो कांग्रेस को पसंद करते हैं उनको तो हो ही रहा होगा कि यार ये क्या हुआ, ठीक है। हालांकि ये चीज़ें बदलती रहती हैं, अपने को तो वही दाल रोटी नमक आटा मिर्ची खरीद के खाना है, ठीक है भाई, कमाएंगे और खाएंगे। तो इसको भी ज़्यादा भी सोचना नहीं है कि अब अगले पाँच साल के लिए छोड़ दीजिए किसको वोट दिया, किसकी सरकार बन गई, अब आगे देखा जाएगा जो कुछ भी होगा। और ये तो जनता है, अकेले आपके या मेरे वोट से थोड़ी ना कुछ चीज़ें बदलती हैं, कई करोड़ वो लोगों ने वोट करा है, इस वजह से चीज़ें बदलती हैं और बदलता रहना भी चाहिए, ठीक है। राजनीति में कोई किसी का नहीं होता, ये तो हम लोग बना लेते हैं अप्रोच की वो सही है ये गलत है और वो सही है ये गलत है, ठीक है। बाकी राजनीति में कोई किसी का नहीं होता, ठीक है ना। इसी तरीके से आप लोगों को सोचना, अच्छे के लिए सोचना है, बिल्कुल मस्त रहना है, प्रसन्न रहना है, खुश रहना है, ठीक है। मेरा तो ये निवेदन है। बाकी दोस्तों आप लोग स्वतंत्र क्या सोचते हैं, सारी भर्तियां पूरी होंगी, ज़रूर पूरी होंगी, ठीक है, कोई भी टेंशन नहीं होगी। बीजेपी के आने से भी सबकी नियुक्ति होगी, बहुत जल्द होगी, ठीक है। परिवेदना, होल्ड, खेल, दिव्यांग, सबको जो निपटारा है ये लोग इकतीस तारीख तक कर लेंगे। काफ़ी सारे बच्चों का ये भी सवाल होगा कि जो अनुभव प्रमाण पत्र के लिए हमको जाना है कि दोस्तों देखिए एक दो जगह से आया था कि संबंधित अभ्यर्थी को बुलाया जाए, बाकी ये जो काम है ब्लॉक लेवल पर बीसीएमओ कागज़ वगैरह लेकर के और सीएमएचओ तक पहुंचाएंगे, ठीक है। और ये जो आदेश है इनकी थोड़ी सी भाषा भी इस तरीके से कि थोड़ा सा कन्फ्यूजन मुझे भी हुआ था, ठीक है। हम्म, तो ये बात है दोस्तों, जहाँ भी अगर जाने की स्थिति होगी कि भाई आपको खुद को जाना है वहाँ पे, तो हम आपको टेलीग्राम के मार्फत से ना सूचित कर देंगे, ठीक है। बाकी मस्त रहो सभी लोग, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।